नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। ISRO Satish Dhawan space centre technician electrician का 14 फरवरी 2024 अभी रिसेंटली पेपर हुआ है और हम आपको वो सॉल्यूशन करवा रहे हैं क्योंकि रिसेंटली इसरो एनआरएससी का आप सभी का पेपर होना है। तो उस सीक्वेंस में हम आपको इस पेपर के 40 क्वेश्चन प्रीवियस दो क्लासेज में करवा चुके हैं। आप उन दोनों क्लासेज को भी ज़रूर देख करके आइएगा। इसरो पेपर सॉल्यूशन में ये हमारा डे थ्री है, जहां हम आगे के प्रश्नों को आज पढ़ेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर 41 से। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसके आसपास जितने भी सवाल होते हैं, जितने भी क्वेश्चन और बनते हैं, वो भी आपको बताने का प्रयास करते हैं। उम्मीद कर रहा हूँ प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से क्लास आपके लिए बहुत सपोर्टिव रह रही होगी। आज हमारा तीसरा दिन है, जुड़ जाइए सभी, आप भी कनेक्ट हो जाइए, फिर करते हैं शुरुआत। अच्छा पेपर है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एक बार इस क्लास को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, फॉरवर्ड कर दीजिए, उन तक पहुंचा दीजिएगा। ये लास्ट फोर्टी क्वेश्चन जो प्रीवियस क्लास में हमारा हो चुका था, वो दोनों क्लासेज अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो ज़रूर देखना। कई बार क्या होता है कि आप इसी क्लास से हमारे साथ कनेक्टेड होते हैं। आइए सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखो क्या करे। किस उद्देश्य के लिए लंबी ट्रांसमिशन लाइन के ओवरहेड तारों का पक्षांतरण किया जाता है? इंग्लिश वाले बच्चों के हिसाब से बता दूं, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में जो हमारी ओवरहेड लाइन के कंडक्टर्स होते हैं उनकी ट्रांसपोजिशन क्यों की जाती है? What is the purpose of transposition? ठीक है, तो इसके लिए दो ऑप्शन दे सकते हो। अगर इंडक्टेंस रिड्यूस करने का ऑप्शन होना तो कुछ जगह वो भी किया हुआ है। इंडक्टेंस के अलावा अगर कहीं पर कोरोना का ऑप्शन हो तो वो भी है। वैसे ये इतना वो कहे ना कि मतलब एक तरह से कॉम्प्लेक्सिटी वाला क्वेश्चन है कि इसके ऑप्शन हर बार अलग देखने को मिलते हैं। और तीसरा ऑप्शन जो कि इस क्वेश्चन के हिसाब से है वो है कि लाइन की धारिता यानी इंडक्टेंस को बराबर करने के लिए, इक्वल करने के लिए, क्योंकि लाइन की लंबाई जितनी होती है उसकी कैपेसिटेंस उतनी ही बढ़ती जाती है और हमें फेरंटी प्रभाव देखने को मिलता है। तो अगर कैपेसिटेंस एक बराबर रहेगा लाइन में तो फेरंटी प्रभाव जो है उसको कुछ हद तक हम कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक, आइए अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा जूम करके दिखा देते हैं क्योंकि ये तो पूरा दिखाई दे रहा है। लैम्बर्ट का कोसाइन नियम किससे रिलेटेड है, किस फील्ड से जुड़ा हुआ है? अब ये तो एक तरह से बोनस अंक ही था, बोल सकते हैं बोनस ही था, क्योंकि लैम्बर्ट का कोसाइन नियम इल्यूमिनेशन यानी प्रदीप्ति से जुड़ा हुआ है। और वो क्या कहता है कि ये जो हमारा अभिलंब के सापेक्ष कोण बनता है वो इस कोण के समानुपाती होता है। पेपरों में हमें बहुत बार दिया जाता है और फिर आपको याद होगा हम फॉर्मूला लगाते हैं I upon D square into cos phi. इसमें से न्यूमेरिकल आ चुका है पेपरों में। इसरो ने सवाल पूछा था, वही मैं बता रहा था ना कि जुड़े हुए क्वेश्चन उनके आसपास जितने भी है तो बताऊंगा। इसरो ने सवाल ये पूछा कि एक प्रकाशीय सोर्स जो है वो 60 डिग्री पर अभी प्रकाश दे रहा है, ठीक है, 30 डिग्री था, सॉरी मुझे चलो पूरी तरह से वो क्वेश्चन याद नहीं है, प्रीवियस पेपरों में तो है ही, आप उम्मीद कर रहा हूँ प्रीवियस पेपर पढ़ ही रहे होंगे, हमने भी आपको Lifetime membership में प्रोवाइड करवा रखा है, उम्मीद है आपने Lifetime membership ज्वाइन कर ली होगी। मात्र एक बार नाइन्टी नाइन रुपये का चार्ज देना है और लाइफ टाइम वो प्रोफाइल में आपके सेव रहेगा, जहां से आप प्रीवियस पेपरों की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सवाल ये था कि 30 डिग्री से एंगल को अगर 60 डिग्री कर देते हैं तो इल्यूमिनेशन का अनुपात क्या होगा, यानी यहाँ पर जो प्रदीप्ति थी वो और यहाँ पर जो प्रदीप्ति है उन दोनों का अनुपात बताओ। कितना शानदार क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आएगा कौन डबल हो गया तो एक बटा दो कर दो, यानी एक अनुपात दो कर दो या दो अनुपात एक कर दो। नहीं, कोस तीस और कोस साठ की वैल्यू देखनी होगी, समझ रहे हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं इनमें। अब ये किस लेवल का क्वेश्चन हो गया बताओ, कोई सोच सकता था क्या? इसरो ने सवाल पूछ लिया आपसे। ज़रूर देखो, सवाल जब सामने आता है तब हमें पता लगता है कि क्या हो रहा है हमारे साथ, या फिर समझ में आता है कि अच्छा ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता था क्या। इसीलिए कहता हूँ कि प्रैक्टिस पहले कर जाया करो। आइए अगले सवाल पर। तीन फेज अल्टरनेटर की अगर स्पीड बढ़ती है तो उसकी आउटपुट में इनमें से किस पर प्रभाव पड़ेगा? देखो भाई, बड़ा सिंपल है। अगर हम फ्रीक्वेंसी के हिसाब से बात करें तो F जो हमारा फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है वो P N upon one twenty होता है, राइट। यानी अल्टरनेटर में इंड्यूस वोल्टेज की जो फ्रीक्वेंसी है वो पोल और गति दोनों के समानुपाती है। और ये रहा ऑप्शन, आवृत्ति बढ़ती है, आवृत्ति को इंग्लिश में फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। सिंपल सवाल, गति बढ़ेगी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को भी, ठीक है। आइए अगले सवाल पर। अच्छा, इसमें कोई ये पूछ सकता होगा कि वोल्टेज क्यों नहीं बढ़ी है ना, या मैं आपसे पूछूं भाई जनरेटरों के मामले में हमारा प्रेरित ईएमएफ तो B L V sine theta होता है ना, तो जब वेलोसिटी यानी वेग बढ़ा तो ईएमएफ क्यों नहीं बढ़ा? ध्यान से सुनिएगा, अल्टरनेटर के मामले में वो ग्रिड के साथ सिंक्रोनाइज हो जाता है और एक इसे अनंत बस बार बोलते हैं। अनंत बस बार से जुड़े अल्टरनेटर की फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज दोनों कांस्टेंट होते हैं, याद रखना, ठीक है ना। इसलिए वोल्टेज के मान में तो वेरिएशन तभी आ सकता है जब आप फ्लक्स को बदलोगे, उससे भी पावर फैक्टर बदलता है, उसमें मान में आता नहीं। केवल अब लोड के सापेक्ष चेंजेस देखते हैं, इसलिए स्पीड से फ्रीक्वेंसी जरूर बढ़ जाती है। हालांकि इसका मतलब ये नहीं कि फ्रीक्वेंसी क्यों बदल रही है, फिर अब फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखना है हमें। अब जैसे फ्रीक्वेंसी ऊपर नीचे होगी तो वो ट्रिप हो जाएगा, अंडर फ्रीक्वेंसी पे भी यूनिट निकल जाती है। सवाल देखो क्या कह रहा है, कौन सा चुंबक मटेरियल कम से कम लोहे हानि होती है? आयरन लॉस सबसे कम किस में होगा? लेमिनेटेड सिलिकॉन स्टील में होगा। हम इसीलिए तो करते हैं। हाँ, आयरन लॉस के दो भाग होते हैं, कौन से? एडी करंट और स्ट्रेसिस। तो इससे कौन सा कम होगा ये आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा।
हिस्टेरेसिस लॉस कम होगा कि एडी करंट कम होगा? तो सिलिकॉन स्टील से, लेमिनेटेड सिलिकॉन स्टील से, सॉरी, ठीक है ना, लेमिनेट करने से एडी करंट हानि कम होती है और सिलिकॉन स्टील के इस्तेमाल से हिस्टेरेसिस हानि कम होती है। दो अलग अलग सवाल बनते हैं, ध्यान से सुनिएगा। लेमिनेटेड क्यों करते हैं, तब आपको आंसर करना है एडी करंट हानि कम करना, और सिलिकॉन स्टील जब आपसे पूछा जाए तब आपको बताना है हिस्टेरेसिस हानि कम करना। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है वैसे, और सबका सही भी हुआ होगा। खैर इन क्वेश्चनों में वैसे कोई वो है नहीं लंबा चौड़ा सवाल। ठीक है, आइए अगले सवाल पर। प्रक्रम उद्योग, इंग्लिश में बोलते हैं प्रोसेसिंग प्लांट। प्रोसेसिंग प्लांट वो होते हैं जहाँ पर हर एक चीज़ को हम प्रोसेस करते हैं, किसी चीज़ की मान लो छंटनी करते हैं, कहीं भी समझ लो कोई भी चीज़ हो, प्रोसेसिंग ही बोलते हैं। प्रक्रिया प्लांट कोई भी, फ्रूट की हो सकता है, कोई भी किसी भी तरह का, उसका पावर फैक्टर पूछ रहा है। सिंपल सी बात है, इंडस्ट्री में मोटरें होती हैं, वो कह रहा है कि पावर फैक्टर कम क्यों हो जाता है। किसी भी इंडस्ट्री में पावर फैक्टर कम होगा, सिंपल सी बात है, वहाँ पर बहुत सारी इंडक्शन मोटरें होती हैं और इंडक्शन मोटरें सदैव लेगिंग पावर फैक्टर पे चलती है। सो फिर स्वाभाविक सी बात है कि उसका पावर फैक्टर डाउन होना ही है। ठीक है, देखो अगला सवाल, परिवर्तक के औसत के लिए ओ एफ ए एफ शीतलन सूचकांक क्या होगा? क्वेश्चन की लैंग्वेज तो इसकी सही नहीं है, क्योंकि परिवर्तक को हम कन्वर्टर बोलते हैं, ट्रांसफार्मर नहीं बोलते। औसत का मतलब भी एवरेज होता है, लेकिन हमें तो इस कूलिंग वाले शब्द से मतलब है, और ये हम आपको पहले ही करवा चुके हैं। O F A F cooling पूछ रहा था, तो ट्रांसफार्मर में ये कूलिंग होती है, हम यूज भी लेते हैं। फोर्स्ड ऑयल और फोर्स्ड एयर होता है, पूरा बोलें तो ऑयल फोर्स एयर फोर्स, यानी तेल भी दाब वाला वायु भी दाब वाली, जिससे हम उसको ठंडा करते हैं। तो ये रहा तेल प्रबलित वायु प्रबलित। ठीक है, उसके बाद में एस एफ सिक्स का हम काम में लेते हैं, ये रहा एक और जिसको अपन बोलते हैं ओ एफ ए एन। ठीक है, यानी ऑयल फोर्स्ड एयर नेचुरल। एक और भी होता है ओ एन ए एन भी होता है, यानी ऑयल नेचुरल एयर नेचुरल भी होता है। ठीक है, जहाँ तेल प्राकृतिक रूप से घूमता है और वो प्राकृतिक रूप से ही ठंडा होता है। जी आइए अगले सवाल पर। निम्न परिपथ के माध्यम से बहने वाली धारा का मान क्या होगा? सभी प्रतिरोधकों का मान ओम में है। पहले डायग्राम देख लो, आप बोलो तो और जूम कर देता हूँ, नहीं तो ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, मान बता देता हूँ, हल करने का प्रयास आप भी करना।
30 वोल्ट का सप्लाई सोर्स है, 10 ओम का एक रेजिस्टेंस यहाँ लगा हुआ है और तीनों 15-15 ओम के यहाँ पर पैरेलल में लगे हुए हैं। अब ये क्वेश्चन सेम टू सेम मैं आपको करवा चुका हूँ कई बार, अगर आपने देखा हो तो इसी फोटो को लेकर, है ना, कहाँ से आई थी ये फोटो वो भी मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। देखो, हमें अगर परिपथ की करंट ज्ञात करनी है तो वी बटे आर करना है, यानी टोटल वोल्टेज में टोटल, टोटल रेजिस्टेंस का भाग देना है। रेजिस्टेंस के लिए देखो, पहले ये तीनों पैरेलल में है, इनका एक करेंगे तो 15 15 15 तीनों की जगह एक आ जाएगा, और वो कितने का, 5 ओम का। कैसे पता लगेगा? पैरेलल में टोटल रेजिस्टेंस ज्ञात करने के लिए आर अपॉन एन का फॉर्मूला अपना लिया करो जब सारे समान मान के हो, ठीक है ना। तो 15 15 के 3 है, इसलिए टोटल 5 आया। 10 ओम और 5 ओम फाइनली दोनों सीरीज में जुड़े हुए हैं, तो टोटल रेजिस्टेंस हो गया 15 ओम। समझ में आ रहा है ना? यानी 30 वोल्ट की सप्लाई है, 15 ओम का रेजिस्टेंस है, धारा का मान हो गया 2 एम्पियर। उम्मीद है आप पेपर करके आए हैं और आपका ये सवाल सही हुआ ही होगा। ठीक है, देखो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ से, और क्वेश्चन क्या कह रहा है श्रीमान हमसे? यस, ठीक ठाक है, पढ़ा हुआ क्वेश्चन है, अभी 2 मिनट पहले इसी पे ही तो चर्चा हो रही थी। लोहे कोर को लेमिनेट क्यों करते हैं? इतना आसान क्वेश्चन कोई क्यों ही पूछ रहा है आपसे, मेरी तो समझ से बाहर है। लेमिनेट करना है, भंवर धारा हानि आएगा, क्योंकि भंवर धारा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एडी करंट बोलते हैं। और स्ट्रेसिस हानि का क्या आ जाएगा? Silicon steel. कॉपर लॉस कम करने के लिए क्या करते हैं ट्रांसफार्मर में? किसी को उत्तर याद है तो बता देना है ना। मरमरनाइज को कम करना, ये पता नहीं अलग ही है क्या है। कॉपर लॉस कम करने के लिए ट्रांसफार्मर में एक उत्तर दिया जाता है जिसे बोलते हैं स्टेप्ड कोर अरेंजमेंट, ठीक है ना। यानी हम स्टेप्ड कोर अरेंजमेंट अपनाते हैं, कोर की व्यवस्था में कुछ चेंजेस करते हैं, राइट। अगला सवाल देखो, ये भी तो ठीक है, पहले बहुत बार पढ़ रखा होगा आपने, बिल्कुल पढ़ा है इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को ही नहीं पढ़ा तो क्या सवाल क्या करें, कोई भी मोटर हो उसकी आउटपुट पावर कहाँ से लेते हैं? मोटर की शाफ्ट से मिलती है हमेशा। ये हम क्या पढ़ रहे हैं पता नहीं है कि नहीं, और बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आउटपुट पावर होती कौन सी है मैं आपको बता दूं, तो रेटिंग में ध्यान रखिएगा, नेम प्लेट पर जो रेटिंग होती है वो रेटेड पावर प्रत्येक मशीन की आउटपुट पावर ही होती है। जैसे किसी मोटर की नेम प्लेट पर लिखा हुआ है 5 एच पी, इसका मतलब है ये मोटर हमें 5 हॉर्स पावर का आउटपुट देगी। मशीन के अंदर यांत्रिक शक्ति पैदा कितनी हो रही है हमें नहीं पता, लेकिन इसकी आउटपुट 5 एच पी है, ये कंफर्म है। यानी नेम प्लेट पर लिखी गई पावर हमेशा कौन सी होती है, वो होती है जो शाफ्ट पर उपलब्ध आउटपुट पावर होती है। सेकंड एग्जाम्पल, या और डीपली चलें तो आउटपुट में मिलने वाली पावर को हमेशा हम बी एच पी बोलते हैं, यानी ब्रेक हॉर्स पावर बोलते हैं।
इसका मतलब जो अंदर पैदा हो रही थी उसको हम क्या बोलते हैं, I H P, indicated horse power, सूचित अश्व शक्ति। अब मशीन की अगर यांत्रिक दक्षता, I H P और बी एच पी का अनुपात यांत्रिक दक्षता कहलाता है। एक ही सवाल के पास देखो कितने क्वेश्चन हो गए। I H P और बी एच पी का अनुपात, सॉरी बी एच पी और I H P का अनुपात, क्योंकि ये आउटपुट है, बी एच पी और I H P का अनुपात यांत्रिक दक्षता कहलाता है। अगर ये दक्षता हमें दे रखी हो तो हम ये भी बता सकते हैं मशीन में कितनी शक्ति पैदा हो रही है। लेकिन याद रखना नेम प्लेट पर जो दक्षता होती है वो ये नहीं होती, नेम प्लेट पर दक्षता होती है ओवरऑल एफिशिएंसी, कितने वाट लिया था उसके बदले आउटपुट में आपको कितना लोड उसने आउटपुट दिया। वैसे तीन दक्षताएं होती हैं कि बीच में क्या हुआ था, याद है ना सबको। आ जाइए अगले सवाल पर, इनमें से किसकी उच्चतम तापमान सहन सीमा है? भाई ये डाउटफुल क्वेश्चन है, मैंने तो उसी दिन बता दिया था आपको कि ऑब्जेक्शन कर देना। बी ऑप्शन कह रहा है माइका और सी कह रहा है फाइबर ग्लास। तो माइका और फाइबर ग्लास दोनों एक में ही आते हैं, Y A E B F H C कर लो, तो ई और बी दोनों में आपका माइका और फाइबर ग्लास आता है ना, है ना। तो बताओ क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा है, पढ़ सकते थे आराम से। अच्छा एक ये देखो भाई, इन्होंने ये इस तरह के क्वेश्चन वो होते हैं जो देखो सही हो गया तो हो गया, नहीं तो सबका ही गलत होता है और कोई इसका वो नहीं है वैल्यू। कह रहा है कि जब हम घरों में वायरिंग करते हैं तो उसमें हम 1.5 एम एम स्क्वायर का एक तार काम में लेते हैं कॉपर का, तो उसमें क्या होता होगा? कुछ नहीं, उसका स्टैंडर्ड याद रखना। वो कहता है 0.3 एम एम डाया के दो तार होते हैं उसके अंदर, तो ये अलग-अलग है और पर्टिकुलर कोई फिक्स नहीं है, सीधा सवाल उठाए। हाँ, अगर सतीश धवन इसरो का पेपर देने ज़िंदगी में दोबारा मौका मिले तो फिर इस टॉपिक से जुड़े हुए और सवाल भी पढ़कर जाना, क्योंकि या तो वो प्रीवियस क्वेश्चन को देते हैं या फिर उस टॉपिक के साथ में जुड़े हुए टॉपिक से सवाल देते हैं। ये चीज़ें तो मैं आपको कन्फर्म बता रहा हूँ। तो इस टॉपिक के आसपास थोड़ा टाइम दे देना और जितना कर सको कर देना। अगला सवाल देखो, ई एल सी बी का क्या उपयोग करते हैं? अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर है, लीकेज करंट से ही बचाव करेगी। लीकेज को हिंदी में रिसाव बोलते हैं, करंट को धारा, लीकेज करंट से बचाव करती है, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर बोलते हैं। और अनबैलेंस करंट के सिद्धांत पर ये कार्य करती है। आजकल इसकी जगह आर सी सी बी आने लग गई है। मोटर में स्टेटर और आर्मेचर के बीच स्थान कम क्यों रखते हैं? अब देखो आर्मेचर शब्द इस्तेमाल कर दिया तो हम इसको डीसी की तरफ ले जाते हैं। जनरली क्या होता है कि डीसी में पावर फैक्टर हम बेटर मानते हैं इंडक्शन मोटरों से। वैसे इसके तीन उत्तर होते हैं।
जनरेटर की अपेक्षा मोटर में डीसी में एयर गैप कम होता है, डीसी मोटर की अपेक्षा एसी मोटर में थोड़ा और भी कम होता है, और उसके पीछे तीन कारण। जनरेटर की अपेक्षा मोटर में ताकि हमें मजबूत चुंबकीय क्षेत्र मिल सके, जितना मजबूत चुंबकीय क्षेत्र यानी लीकेज फ्लक्स को कम करना है, कुल मिला के लीकेज फ्लक्स कम किया जाए, मैग्नेटिक फ्लक्स मजबूत हो ताकि कपलिंग प्रॉपर हो और बेहतर टॉर्क हमें दे सके। सेकंड सवाल आता है कि डीसी मोटर से तुलना करें तो एसी मोटर में वो कहता है कि और भी कम होता है, तो इसके पीछे कारण होता है इंडक्शन मशीनों में पावर फैक्टर, फिर लीकेज फ्लक्स से पावर फैक्टर और ज़्यादा डाउन आ जाता है क्योंकि ट्रांसफार्मर का इंडक्टिव रिएक्टेंस लीकेज फ्लक्स पर ही तो निर्भर करता है। खैर ये उत्तर करना, मजबूत चुंबकीय फ्लक्स प्राप्त करना इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल देखो, कार्यरत समतल पर प्रयोग किया गया कुल ल्यूमन और लैंप द्वारा विसर्जित कुल, यानी सिंपल सा ये कह रहा है कि उपयोगी फ्लक्स लैंप का और लैंप के द्वारा इमिट किया गया लाइट, उत्सर्जित फ्लक्स, ठीक है ना, उत्सर्जित फ्लक्स कितना है, तो इन दोनों के बीच का होता है, इसे यूटिलाइजेशन फैक्टर बोलते हैं, उपयोगिता गुणांक बोलते हैं। मान हमेशा इकाई से कम होगा, यानी जितना लैंप हमें दे रहा होता है उतना यूज कभी नहीं होता है, ये तो सबको पता है, थोड़ा बहुत तो इधर उधर फैल ही जाता है, ठीक है। डायरेक्ट लाइटनिंग में फिर भी इसकी पॉसिबिलिटी रहती है क्योंकि वहाँ पर हमें जितनी ज़रूरत होती है वहीं हम फोकस रखते हैं। एक्सएलपी केबल का पूरा नाम पूछ रहे हैं तो क्रॉस लिंक पॉलीएथिलीन आ जाएगा, कोई इसमें डाउट नहीं है, हर बच्चे का ये सवाल सही होना भी चाहिए। ऑटो ट्रांसफार्मर का उपयोग क्या है? देखो भाई सीधी सी बात है, ऑटो ट्रांसफार्मर इंस्ट्रूमेंट में तो है नहीं, सीटीपीटी आएगा। कंट्रोल ट्रांसफार्मर में हमेशा दो वाइंडिंग वाला मेन ट्रांसफार्मर होता है क्योंकि इसमें हमेशा हमें वोल्टेज को कंट्रोल करना होता है, 415 को 110 करनी है, 220 करना है, ये कंट्रोल सर्किट के लिए होता है। आइसोलेशन ट्रांसफार्मर में क्योंकि इसकी तो प्राइमरी सेकेंडरी एक ही होती है, आइसोलेशन है ही नहीं। वेरिएबल ट्रांसफार्मर के रूप में काम में लेते हैं, हम इसके वोल्टेज मान को वेरी चाहते हैं, आउटपुट में हम अपने अनुसार वोल्टेज जब प्राप्त करना चाहते हैं तो। भारत में सामान्यतः अर्थिंग का प्रकार कौन सा है? तो देखो वैसे तो प्लेट अर्थिंग भी है, लेकिन इस ऑप्शन के साथ तब जाना है जब plate earthing, pipe earthing, rod earthing, strip earthing, ये चार ऑप्शन होते तब। अब वो इनमें से पूछ रहा है ना, तो टीटी आएगा, टेरे टेरे अर्थिंग बोलते हैं। सर्विस प्रोवाइडर और कंज्यूमर दोनों की अपनी अपनी अर्थिंग होती है इसमें। वैसे ये तीनों मैं करवा चुका हूँ। सबसे पहले हम ही थे वो जो इन अर्थिंग को यूट्यूब पर आपको करवाया था, हालांकि उसके बाद तो शायद किसी ने और ने भी एक्सप्लेन कर दिया होगा। सर्च करके देख लीजिएगा अर्थिंग का, इन टॉपिकों पर हमारे वीडियो आएंगे, यूट्यूब पर डाल रखे हैं आपके लिए, ज़रूर वहां जाकर एक बार क्लास अटेंड ज़रूर करना। और अब तो डिजिटल बोर्ड पर फिर कोर्स में आपको पूरा डाल ही दिया है, ठीक। आइए अगले सवाल की तरफ।
किन कारणों से विद्युत उपकरण के सभी धात्विक भागों को अर्थ करते हैं? अर्थ इसलिए करते हैं कि हमें व्यक्ति की सुरक्षा करनी है और अगर कोई फॉल्ट आया तो पहचान करनी है, पकड़ में आना है, क्योंकि अगर अर्थ किया हुआ होगा तो ही तो फ्यूज उड़ेगा ना, नहीं तो लगातार उसमें तो सप्लाई चलती रहेगी। और जनरेटर में ईएमएफ समीकरण पूछ रहा है, यदि एन आरपीएम में दे रखा हो, बहुत ही बढ़िया सवाल, five Z N P sixty A हो जाएगा। अगर आरपीएस में हो ना, चक्कर प्रति सेकंड में, तो फिर साठ का भाग नहीं देते, ठीक है। चक्कर प्रति सेकंड में होता तो साठ से डिवाइड आपको नहीं करना था। और आइए अगले सवाल पर, डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ का आयाम मुख्यतः एम्पलीट्यूड किस बात पर निर्भर करता है? ये देखो, ये आ गया वो क्वेश्चन, आर्मेचर की गति पर। क्यों श्रीमान जी? क्योंकि E बराबर B L V sine theta, मतलब ये हो गया गुरुजी एक ही पेपर में एक ही लगभग पॉइंट के दो उत्तर देने पड़ रहे हैं हमें अलग अलग। इसका मतलब है कंसेप्ट चाहिए, अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो परेशान होंगे। देखो स्पीड से कम्यूटेशन सीधी बात है, नहीं सुधरेगा। ब्रश की क्वालिटी का कोई मतलब नहीं है, है ना, ईएमएफ की बात कर रहा है और वाइंडिंग के प्रकार की बात नहीं कर रहा। तो स्पीड बढ़ेगी तो एम्पलीट्यूड भी बढ़ेगा, राइट। बताओ बात समझ में आई क्या? तो ये थे साठ क्वेश्चन और क्लास को यहीं रोकेंगे। इकसठवें क्वेश्चन से जो है वो हम अगली क्लास में शुरू करेंगे, जहां हो जाएगा लगभग चार क्लास में आपको पूरा प्रोवाइड करवा देंगे। अभी के लिए बस इतना ही था। लाइक नहीं किया है तो दबा दीजिए बटन, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, मेंबरशिप ज़रूर ज्वाइन करें। इसी तरह के इसरो के टेस्ट अवेलेबल है, उनसे प्रैक्टिस कीजिएगा। बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।